तो बड़ी ख़वर आ रही है राजदानी रैकुस जहां मुख्यमंत्री भुपेज बगेल सौमी वियकर ने रेपोर्ट पहुंचे आपको बताते चले कि कल राहूल गांदी के साथ नई दिल्ली में मुख्यमंत्री भुपेज बगेल और टीए जियो देव की मुलाकात हुई सब्सक्राइब के नारा लगा रहा है कांग्रेस पार्टी के नारा लग रहा है यहां सब सुनिया जी राहुल जी के नारा लगा रहा है कांग्रेस पार्टी के नारा लग रहा है पीजेपी वैसे भी परसान है यहां किसानों की सरकार है किसान का बेटा मुख्यमंत्री है वो सबसे बड़ी चुनोती वो मानते हैं और चतीजगर के जो संस्कृती है उसके पास भार्टी जनता पार्टी के इसके पुरी जवाब नहीं है भार्टी जनता पार्टी दो जार ती से लेकर 18 तक लगातार पर भरोसा तीन परोसा सरकार रही है पहले बार भार्टी जनता पार्टी अपनी 36 गड़ में अपनी असलियत जानकारी हुई और आज वो 15 साल में 14 सीट में सिमट गए हैं जहां तक के सरकार के बात है सुनिया जी ने राहूल जी ने मुझ जैसे किसान को सरकार की जिम्मेदारी सौपी और ये सरकार किसानों की है अदवासियों की है मज़़ूरों की है ये 36 गड़ के 2.80 लाख लोगों की है सब का प्रतमिजित करती है बहुत सांदार ढंग से काम कर रही है मुझे इस बात की खुसी है कि मुझे सुनिया जी और राहूल जी ने जिम्मेदारी दी और मैंने पहले भी कहा था उनका जब तक के आदेश है तब तक कि मैं इस पत्र पे हूँ जब वो कहेंगे इस पत्र कर दूँगा इसमें किसी को कोई संसय नहीं होना चाहिए जो ढ़ाई साल ढ़ाई साल के राख अलाब रहे न वो राजनीती और स्थीर तक लाने कोशिज कर रहें लेकिन वो कभी सफल नहीं होंगे और इस मामले में कल पुनिया जी बहुत इसपश्ट कह चुके हैं